हेलो एवरीवन, सीजी व्यापम के समस्त अभ्यर्थियों का मैं महेंद्र देवांगन हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का हमारा जो लेक्चर है वो बेस्ड रहेगा आपका खाद्य निरीक्षक का जो एग्ज़ाम होने वाला है 20 फरवरी 2022, उसकी तैयारी के लिए एक छोटा सा हमारा योगदान। ठीक है, तो यहाँ पर जो ही इम्पॉर्टेंट है उसी के बारे में हम चर्चा करेंगे, अदरवाइज हम आगे बढ़ जाएंगे। ठीक है, ओके, सो शुरुआत करते हैं हम। यहाँ पर हम यहाँ पर 19 भाग होंगे। ठीक है, छोटा छोटा लेक्चर होगा। Okay, so let us start with our today's topic. तो यहाँ पर आपको क्लियरली दिखाई दे रहा है उपभोक्ता मामले एवं खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय। ठीक है, इसकी अधिसूचना यहाँ पर दी गई है। ठीक है, जो कि जारी की गई है 15 जुलाई 2020, लेकिन ये आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट नहीं है, सो इसको ध्यान नहीं देंगे, है ना। यहाँ पर इम्पॉर्टेंट है केंद्रीय सरकार उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 की धारा 101 की उपधारा जो भी दिया गया है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको धारा यहाँ पर याद रखना है 101, है ना, द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए निम्नलिखित नियम बनाती है। अब वो नियम क्या-क्या होते हैं उसको हम ध्यान से समझते हैं। ठीक है जी, तो यहाँ पर संक्षिप्त नाम और प्रारंभ, इन नियमों का संक्षिप्त नाम उपभोक्ता संरक्षण, केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण परिषद नियम 2020 है। तो यहाँ पर नियम 2020, अब ये कब से प्रवृत्त होंगे? तो ये दो बीस जुलाई 2020 से प्रवृत्त हुए हैं, है ना। उसके बाद कुछ परिभाषाएं हैं, उस परिभाषाओं के बारे में हम यहाँ पर अध्ययन कर लेते हैं। ठीक है, तो परिभाषाएं, इन नियमों में जब तक कि संदर्भ की अन्यथा अपेक्षित ना हो। अब देखो इतना टिपिकल है, आप उसको पूरा का पूरा छोड़ दीजिए। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं। अधिनियम से उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 अभिप्रेरित है, अभिप्रेत है। ठीक है, इसका मतलब यह है कि आप इस नाम से जानेंगे, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019। ठीक है, उसके बाद फिर आगे हम बढ़ते हैं। केंद्रीय परिषद से अधिनियम स्थापित, अधिनियम धारा 3 की उपधारा के अधीन स्थापित केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण परिषद। ठीक है, कहने का मतलब यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ इतना ही है कि केंद्रीय परिषद का मतलब क्या है, केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण परिषद। ठीक है, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं। अध्यक्ष से केंद्रीय परिषद का अध्यक्ष अभिप्रेत है, मतलब है उसका। ठीक है, अध्यक्ष का मतलब केंद्रीय परिषद का अध्यक्ष। उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं, अनुसूची से इन नियमों के साथ संलग्न अनुसूची अभिप्रेत है। अब यहाँ पर दो अनुसूची आगे हम चर्चा करेंगे। उसके बाद फिर राज्य में संघ राज्य क्षेत्र सम्मिलित है। जब भी राज्य शब्द का मतलब आएगा तो वहाँ पर राज्य तो सम्मिलित है ही है, उसके बाद फिर आपका संघ राज्य क्षेत्र भी उसमें आएगा। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं। <clears throat> इनमें उपयोग किए गए शब्द और वाक्यांश जिन्हें इनमें परिभाषित नहीं किया गया है परंतु अधिनियम में परिभाषित किया गया है का अर्थ वही होगा जैसा अधिनियम में परिभाषित किया गया हो। ठीक है, ये थोड़ा सा टिपिकल लग रहा है, लेकिन कहने का मतलब ये है कि जो परिभाषित अधिनियम में जो भी परिभाषित किया गया है वही होगा। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं केंद्रीय परिषद की संरचना। ठीक है, यहाँ पर हम बात करेंगे केंद्रीय परिषद की संरचना। केंद्रीय सरकार राजपत्र में अधिसूचना द्वारा केंद्रीय परिषद की स्थापना करेगी, जिसमें निम्नलिखित सदस्य होंगे, जिनकी संख्या 36 से अधिक नहीं होगी। तो ये हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इसको अंडरलाइन कर सकते हैं। ठीक है, 36 से अधिक नहीं होगी। और मैं बार-बार रिपीट कर रहा हूँ, यदि आप खाली वीडियो देख रहे हैं, चाहे आप कोई सा भी चैनल में आप देखिए या मेरा वीडियो देखिए या किसी और का देखिए, यदि आपके पास प्रॉपर पेन और पेपर नहीं है, आप उसके साथ नहीं बैठे हैं, तो कोई मतलब नहीं है वीडियो देखने का। ठीक है, okay, sorry but it's a truth. हम्म, उस आ, कहने का मतलब है कि एक प्रॉपर नोट बनाना जरूरी है। उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं। केंद्रीय सरकार में उपभोक्ता मामले के प्रभारी मंत्री जो केंद्रीय परिषद के अध्यक्ष होंगे, यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है, इसको मेंशन करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। केंद्रीय सरकार में उपभोक्ता मामले के प्रभारी मंत्री, जो भी उपभोक्ता मामले के प्रभारी मंत्री हैं, केंद्रीय परिषद के अध्यक्ष होंगे। नेक्स्ट है आपका केंद्र सरकार में उपभोक्ता मामले के प्रभारी राज्य मंत्री जिनके पास स्वतंत्र प्रभार नहीं है अथवा उपमंत्री जो केंद्रीय परिषद के उपाध्यक्ष होंगे। अब देखिए अध्यक्ष कौन होंगे? केंद्र सरकार के उपभोक्ता मामले के प्रभारी मंत्री, ठीक है, और उपाध्यक्ष कौन होंगे? केंद्रीय सरकार में उपभोक्ता मामले के प्रभारी राज्य मंत्री, ठीक है, प्रभारी मंत्री और प्रभारी राज्य मंत्री, इसमें दोनों फर्क है, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं।
अनुसूची एक में यथा उल्लेखित प्रत्येक क्षेत्र जिन्हें प्रत्येक बार केंद्रीय परिषद का कार्यकाल समाप्त होने पर चक्रानुक्रम के आधार पर बदला जाएगा, से दो राज्यों के उपभोक्ता मामले के प्रभारी मंत्री। ठीक है, अब ये अनुसूची एक में क्या उल्लेखित है, <clears throat> कहाँ से बदला जाएगा, तो दो राज्यों के उपभोक्ता मामले के प्रभारी मंत्री से। ठीक है, अब देखें अनुसूची एक में क्या बोलता है। ठीक है, ओके, मैं आपको थोड़ा यहाँ पर दिखाने का कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अनुसूची एक में देखिए कि क्या है। ठीक है, ये नियम तीन तीन उसको छोड़ दीजिए आप। अनुसूची एक में देखिए, पूर्वी क्षेत्र में बिहार, छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा और बंगाल राज्य सम्मिलित हैं। पश्चिमी क्षेत्र के बारे में हम बात करें तो गोवा, गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान राज्य सम्मिलित है। ये हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है, है ना। उत्तरी क्षेत्र में हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड राज्य सम्मिलित हैं। दक्षिणी क्षेत्र में आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, तेलंगाना राज्य सम्मिलित हैं। उत्तर पूर्वी क्षेत्र में अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा और सिक्किम राज्य सम्मिलित हैं। ठीक है, तो ये सभी के सभी हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब कैसे इंपॉर्टेंट है, तो वहाँ पर क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि पूर्वी क्षेत्र में कौन से सम्मिलित हैं, पश्चिमी क्षेत्र, उत्तरी क्षेत्र, दक्षिणी क्षेत्र। अब ये तो चार तो रहेगा ही रहेगा, है ना। उसके बाद फिर यहाँ पर उत्तर पूर्वी क्षेत्र है ना, जो कि सेवन सिस्टर्स ऑफ इंडिया ये कहलाते हैं, लेकिन हाँ यहाँ पर सिक्किम उसमें शामिल नहीं है, सेवन सिस्टर्स ऑफ इंडिया। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सो जस्ट क्रैम इट. ठीक है, आप इसको याद कर लीजिए, है ना। उसके बाद फिर हम वापस चलते हैं। ठीक है, ओके, आगे हम बढ़ते हैं। यहाँ पर दिया है चौथा, देखिए घ, अनुसूची दो में यथा उल्लेखित किसी संघ राज्य क्षेत्र के प्रशासक, संघ राज्य क्षेत्र के प्रशासक चाहे वे प्रकाशक अथवा उपराज्यपाल के रूप में विनिर्दिष्ट हों, हम्म, जो संघ राज्य क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करेंगे, जिन्हें प्रत्येक बार केंद्रीय परिषद का कार्यकाल समाप्त होने पर चक्रानुक्रम के आधार पर बदला जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर भी चक्रा अनुक्रम के, चक्रा मतलब साइकिल है ना, साइकिल, ठीक है, कार्यकाल समाप्त होने के बाद उसे बदला जाएगा। ठीक है, अनुसूची दो में। अब अनुसूची दो को एक बार फिर से हम यहाँ पर देख लेते हैं अनुसूची दो में क्या है। So it is very very important for the exam point of view. अब क्यों अनुसूची दो इंपॉर्टेंट है आप आराम से समझ सकते हैं यहाँ पर देखकर। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, चंडीगढ़, दादरा और नगर हवेली, दमन और दीव, जम्मू एवं कश्मीर, लद्दाख, लक्षद्वीप, पुडुचेरी, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र, दिल्ली के संघ राज्य क्षेत्र। So this are all very very important for the exam point of view, so just cram it, है ना। अनुसूची दो वो सभी के सभी किसके लिए बता रहा है? संघ राज्य क्षेत्र के लिए, या फिर हम उसको बोल सकते हैं यूनियन टेरिटरी। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं, ये तो क्लियर हो गया। आगे हम बढ़ते हैं, उसके बाद फिर आपका क्या आया है ना, दो संसद सदस्य, एक लोकसभा से और एक राज्यसभा से। ठीक है, तो इतने ये जो परिषद है ना, इतने लोग वहां होंगे। ठीक है, ओके, आगे हम बढ़ते हैं। उपभोक्ता हितों से संबंधित केंद्रीय सरकार के विभागों, स्वायत्त संगठनों एवं अथवा विनियामकों के प्रतिनिधि जिनकी संख्या पांच से अधिक नहीं होगी, जिन्हें केंद्र सरकार द्वारा नामित किया जाएगा। So it is also very very important. उपभोक्ता हितों से संबंधित केंद्र सरकार के विभाग, है ना, कितनी संख्या होनी चाहिए? पांच से अधिक नहीं होनी चाहिए। यदि हम टोटल के बारे में बात करें तो 36 से अधिक नहीं होना चाहिए, जैसा कि हम पहले पढ़े हैं। उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं। केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण के मुख्य आयुक्त होंगे, रजिस्ट्रार होंगे, राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद प्रति, प्रतितोष आयोग, और इसका जो मुख्यालय होगा वो आपका नई दिल्ली में होगा, है ना। उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं। उपभोक्ता संगठनों के प्रतिनिधि, इट इज इंपॉर्टेंट, उपभोक्ता संगठनों के प्रतिनिधि जिनकी संख्या पांच से अधिक नहीं होगी, जिन्हें केंद्र सरकार द्वारा नामित किया जाएगा। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ऐसा बनता है कि, कि कौन नामित करेगा। नामित मतलब नॉमिनेट करेगा, है ना, तो वो केंद्र सरकार करेगी, सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी। उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं इया, ठीक है, तो उपभोक्ता संगठनों, उपभोक्ता सक्रिय कार्यकर्ता, अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संगठनों, अकादमी सीएनओ, कृषकों, व्यापार अथवा उद्योग जगत के लिए उपभोक्ता हितों का प्रतिनिधित्व करने में सक्षम, अनुभूत विशेषज्ञता और अनुभव रखने वाले प्रतिनिधि जिनकी संख्या अनुसूची एक में दिए गए प्रत्येक क्षेत्र से एक होगी, जो पाँच से अधिक नहीं होगी, जिनमें कम से कम एक तिहाई महिला होंगे। अब ये हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा हो इम्पोर्टेंट हो जाता है कि कम से कम एक महिला होगी, है ना, कम से कम एक महिला होगी। मैंने एक तिहाई बोल दिया था, सॉरी फॉर that. कम से कम एक महिला होगी, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं। राज्यों के उपभोक्ता मामले के प्रभारी सचिव, जिनकी संख्या तीन से अधिक नहीं होगी, जिन्हें केंद्र सरकार द्वारा नामित किया जाएगा, ठीक है। तो उपभोक्ता मामले के प्रभारी सचिव कितनी होंगी? तो ये तीन से अधिक नहीं होगी, ठीक है। अब यार जितने भी लोग ये हमारे वीडियो को देख रहे हैं, हमारे चैनल को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट ज़रूर करें, है ना, ताकि हमें मोटिवेशन मिल सके यार कि और भी वीडियो हम अच्छे-अच्छे ला सकें आप सभी के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं। केंद्रीय सरकार के उपभोक्ता मामले के प्रभारी सचिव केंद्रीय परिषद के सदस्य सचिव होंगे, ठीक है। अब उसके बाद फिर आता है कि केंद्रीय परिषद का कार्यकाल कितना है, तो ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। केंद्रीय परिषद का कार्यकाल कितने वर्ष का होगा? तीन वर्ष का होगा, ठीक है। परंतु केंद्रीय परिषद तीन माह से अधिक अवधि अथवा इसका पुनर्गठन किए जाने की अवधि तक जो भी पहले हो कार्य करती रहेगी। इसका मतलब मेरे हिसाब से आप लोग समझ गए होंगे। परिषद तीन माह से अधिक अवधि अथवा इसका पुनर्गठन जो भी पहले हो, या तो फिर अवधि तीन माह हो जाए, है ना, और उस तीन माह के भीतर ही मेरे हिसाब से या फिर सबके हिसाब से तीन माह से पहले ही उसका पुनर्गठन हो जाता है, ठीक है। आगे ही हम बढ़ते हैं नेक्स्ट <clears throat> पॉइंट की तरफ। केंद्रीय परिषद के सदस्यों का त्याग पत्र, ठीक है। कोई भी सदस्य केंद्रीय परिषद के अध्यक्ष को संबोधित स्वयं के द्वारा, यहां पर इंपॉर्टेंट है केंद्रीय परिषद के अध्यक्ष। अब यहां पर केंद्रीय परिषद के अध्यक्ष कौन होंगे? तो फिर प्रभारी मंत्री, है ना। आप देखें ना, उपभोक्ता मामले के प्रभारी मंत्री अध्यक्ष होंगे, और उपाध्यक्ष कौन होंगे? तो केंद्रीय राज्य मंत्री के प्रभा, केंद्रीय राज्य के उपभोक्ता मामले के प्रभारी मंत्री, <clears throat> प्रभारी राज्य मंत्री, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं। <clears throat> लिखित सूचना देते हुए केंद्रीय परिषद से त्यागपत्र दे सकता है, ठीक है, ओके। आगे हम बढ़ते हैं। त्यागपत्र के कारण उत्पन्न हुई रिक्ति, किसी सदस्य के त्याग पत्र के कारण उत्पन्न हुई रिक्ति को केंद्र सरकार द्वारा सदस्यों को उसी श्रेणी से, उसी श्रेणी से नियुक्ति के माध्यम से भरा जाएगा। ओके, त्याग पत्र के कारण उत्पन्न हुई रिक्ति भरने के लिए नियुक्ति किया गया व्यक्ति केवल उसी अवधि तक पद पर रहेगा। मतलब जब से वह पद त्यागा है और जितना पद, जितना समय बचा है, जितना कार्यकाल बचा है, उतना समय तक वह रहेगा। यदि रिक्ति उत्पन्न न हुई होती तो मूल सदस्य पद पर रहने का हकदार था। ठीक है, so this are all very very important for the exam point of view. तो आप <clears throat> अच्छे से ध्यान देकर इसको पढ़ें और आगे बढ़ें। ठीक है, थोड़ा सा मैं इसको बड़ा कर देता हूँ। अब आते हैं हम कार्य समूह में। अधिनियम के अधीन अपने कार्यों का निष्पादन करने के प्रयोजन से केंद्रीय परिषद इसके सदस्यों में से ऐसा कार्य समूह का गठन कर सकती है जिसे यह आवश्यक समझे, और इस प्रकार गठित किया गया प्रत्येक कार्य समूह ऐसे सभी कार्यों का निष्पादन करेगा जो केंद्रीय परिषद द्वारा सौंपे जाएँगे। ठीक है, बहुत ही कॉमन सा चीज है। केंद्रीय परिषद प्रत्येक कार्य समूह को स्पष्ट रूप से परिभाषित ऐसे कार्य सौंपेगी जो विचारार्थ विषयों के माध्यम से विनिर्दिष्ट किए जाएँ, और इसमें समयावधि भी सम्मिलित होगी जिसके भीतर ऐसे कार्य पूरे किए जाने हैं। नेक्स्ट, कार्य समूह केंद्रीय परिषद के अध्यक्ष को रिपोर्ट करेंगे। So it is important, it is very very important. तो जितने भी इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपको लगता है मैं जो बता रहा हूँ वो सभी के सभी आप अच्छे से नोट करते हुए चलेंगे। ठीक है, ताकि जब हम इससे रिलेटेड जितने भी एमसीक्यूज करें, है ना, महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न जब हम लाएँ तो वे सभी के सभी आपसे बन सके। ठीक है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपके 30 से 40 नंबर के आ सकते हैं जितने भी अधिनियम हैं। ठीक है, तो उसके लिए आप तैयार रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम <clears throat> आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रत्येक कार्य समूह के निष्कर्षों को केंद्रीय परिषद के विचारार्थ इसके समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा। ये ऊपर में जो दिया गया है, है ना, रिपोर्ट करेगा किसको, अध्यक्ष को, और उसके बाद फिर केंद्रीय परिषद के समक्ष उसको रखा जाएगा। कार्य समूह उस कार्य के पूरा होने के पश्चात कार्य करना बंद कर देगा जिसके लिए इसे गठित किया गया था। ठीक है, okay, <clears throat> so this is it. Next आगे बढ़ते हैं हम। कार्य संचालन के लिए केंद्रीय परिषद की बैठकें। ठीक है, केंद्रीय परिषद की बैठकें साधारणतया राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली में आयोजित की जाएँगी, परंतु केंद्रीय परिषद <coughs> सॉरी <coughs> सॉरी फॉर इंटरप्शन, एक बार फिर से, केंद्रीय परिषद की बैठकें साधारणतया राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली में आयोजित की जाएगी, परंतु केंद्रीय परिषद जब अध्यक्ष का मत हो कि ऐसा करना उपयुक्त है, भारत में किसी अन्य स्थान पर भी अपना बैठक आयोजित कर सकती है। ठीक है, कौन चाहे तो केंद्रीय परिषद का अध्यक्ष। नेक्स्ट, केंद्रीय परिषद की बैठकों की अध्यक्षता परिषद के अध्यक्ष अथवा उनकी अनुपस्थिति में परिषद के उपाध्यक्ष के द्वारा किया जाएगा। नेक्स्ट, अध्यक्ष और उपाध्यक्ष दोनों अनुपस्थित होने, होने पर केंद्रीय परिषद की बैठकों की अध्यक्षता इस प्रयोजनार्थ चुने गए केंद्रीय परिषद के किसी सदस्य द्वारा की जाएगी। ठीक है, देखो यदि अध्यक्ष अनुपस्थित, अध्यक्ष अनुपस्थित होता है तो उपाध्यक्ष करेगा, है ना, और उपाध्यक्ष यदि अनुपस्थित होता है तो किसी भी सदस्य, लेकिन किसी सदस्य कहने का मतलब है कि केंद्रीय परिषद की बैठकों की अध्यक्षता के प्रयोजन के लिए चुने गए केंद्रीय परिषद के सदस्य द्वारा ही ली जाएगी, है ना। आगे हम बढ़ते हैं। केंद्रीय परिषद की बैठक अध्यक्ष के अनुमोदन से प्रत्येक सदस्य को बैठक की आशित तारीख से कम से कम पंद्रह दिन पहले डाक या ईमेल के माध्यम से त्वरित संप्रेषण को सुकर बनाने के लिए लिखित सूचना देते हुए बुलाई जा सकती है। ठीक है, यहां पर इंपॉर्टेंट है आपका कितने दिन पहले सूचना देना इंपॉर्टेंट है, पंद्रह दिन। So it is important for our exam point of view. आगे हम बढ़ते हैं। केंद्रीय परिषद की प्रत्येक बैठक की सूचना में बैठक का समय, तारीख और स्थान तथा बैठक के लिए कार्यसूची की मदों की जानकारी दी जाएगी। So it is also very very important for the exam point of view. देखिए कुछ चीजें पंचायती राज से मिलता जुलता है। यदि आप चाहते हैं कि पंचायती राज को भी हम यहाँ पर डिलीवर करें उसका लेक्चर को, तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ कि पंचा-, पंचायती राज डिलीवर करना है सर, ठीक है, तो हम उसके लिए भी वीडियो जरूर लाएंगे। जैसे जैसे आपको नीड होता है वैसे वैसे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, हम उसको आगे वीडियो सीरीज में ऐड करेंगे ही करेंगे। ठीक है, क्योंकि हमारी प्राथमिकता आपकी सफलता है। आगे हम बढ़ते हैं। केंद्रीय परिषद की बैठक के दौरान कार्यसूची में सम्मिलित न किए गए किसी भी मामले पर अध्यक्ष अथवा उपाध्यक्ष अथवा बैठक की अध्यक्षता करने वाले कोई भी सदस्य, जैसा भी मामला हो, की अनुमति को छोड़कर चर्चा नहीं की जाएगी। कहने का मतलब है कि बैठक के दौरान कार्यसूची में जो भी है उसके हिसाब से चर्चा की जाएगी। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं नेक्स्ट। केंद्रीय परिषद की प्रत्येक बैठक में कार्यवृत्त का मसौदा यथासंभव शीघ्र और प्रत्येक बैठक के समापन से अधिकतम एक सप्ताह की अवधि के भीतर तैयार किया जाएगा। ठीक है, बैठक के कार्यवृत्त को अध्यक्ष अथवा उपाध्यक्ष अथवा बैठक की सदस्यता करने वाले सदस्य के अनुमोदनार्थ प्रस्तुत किया जाएगा, है ना। केंद्रीय, देखो इट इज इंपॉर्टेंट, है ना। एक सब मसौदा कब तक तैयार किया जाएगा? एक सप्ताह के भीतर। सो इट इज इंपॉर्टेंट. उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं हम। अध्यक्ष अथवा उपाध्यक्ष अथवा बैठक की सदस्यता करने वाले सदस्य द्वारा अनुमोदित केंद्रीय परिषद की बैठक में कार्यवृत्त के मसौदे को अगली बैठक में अंगीकार किए जाने हेतु यथाशीघ्र केंद्रीय परिषद के प्रत्येक सदस्य को, इट इज इंपॉर्टेंट, केंद्रीय सदस्य के प्रत्येक सदस्य को, केंद्रीय परिषद के प्रत्येक सदस्य को अग्रेषित किया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। किसी रिक्ति होने अथवा केंद्रीय परिषद के गठन में किसी दोष के होने मात्र से केंद्रीय परिषद की कोई भी कार्यवाही अवैध नहीं ठहराएगी। कहने का मतलब है कि जब तक जो भी निर्णय होता है केंद्रीय परिषद के द्वारा होता है, ठीक है, तो उस दौरान किसी भी प्रकार का निर्णय को अवैध नहीं ठहराया जाएगा। ओके, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। व्यय और बैठक की शुल्क की प्रतिपूर्ति। ओके, सो एक बार देख लेते हैं, अच्छे से पढ़ लेते हैं ताकि हमें बार-बार पढ़ने का रिक्वायरमेंट नहीं हो। मैं उम्मीद करता हूं कि जो मैं अभी बोला आप लोग समझ गए होंगे। केंद्रीय परिषद के गैर स्थानिक और गैर सरकारी सदस्य निम्नलिखित के हकदार होंगे। अब क्या हकदार होंगे देखते हैं। केंद्रीय परिषद अथवा कार्य समूहों की बैठक में भाग लेने के प्रयोजन से आने और जाने की यात्रा के संबंध में किफायती श्रेणी का हवाई यात्रा का किराया, ठीक है, देखिए। उसके बाद फिर उनके दैनिक भत्तों, आवास, उनके निवास स्थान से स्टेशन अथवा एयरपोर्ट तथा स्टेशन अथवा एयरपोर्ट से केंद्रीय परिषद अथवा इसके कार्य समूहों की बैठक के स्थान और विपरीत क्रम में स्थानीय परिवहन के लिए किए गए व्यय को कवर करने के लिए केंद्रीय परिषद अथवा कार्य समूहों की बैठक के प्रत्येक दिन के लिए पाँच हजार रुपए की राशि दी जाएगी। देख रहे हैं आप सभी, मतलब सभी प्रकार का सुविधा दिया जाएगा। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं। पॉलिटिकली हम उधर तो जाएंगे नहीं। ओके, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ हम आगे बढ़ते हैं।
प्रत्येक दावा, ठीक है, प्रत्येक दावा मतलब जो भी दावा किया जाएगा परिषद के सदस्य द्वारा इस प्रमाणन के अध्ययन होगा कि केंद्रीय परिषद जो भी दावा किया जाएगा, है ना, वो केंद्रीय परिषद अथवा इसके कार्य समूह की बैठक में भाग लेने के प्रयोजन से अपने दौरे के दौरान केंद्रीय सरकार के किसी अन्य मंत्रालय, विभाग अथवा संगठन से किसी लाभ का दावा नहीं कर सकेंगे। ठीक है, मतलब दावा वहीं से कर सकेंगे जो आपका <clears throat> संगठन है। कहने का मतलब है कि उपभोक्ता मामले के मंत्रालय में ही आप दावा कर सकेंगे, अन्य माम-, अन्य मंत्रालय में नहीं। नेक्स्ट, केंद्रीय परिषद अथवा इसके कार्य समूह की बैठक स्थल के स्थान में निवास करने वाले स्थानीय गैर सरकारी सदस्य शहर के किसी वर्गीकरण के बिना बैठक के प्रत्येक दिन के लिए एक हजार रुपये तक के समेकित किराया प्रभारों का लाभ प्राप्त करने के हकदार होंगे। एक बार जस्ट इसको रीड करिए, उसके बाद फिर, आ, मेरे ख्याल से, मेरे ख्याल से क्या इतना इम्पोर्टेंट नहीं है ये अभी जितना हम पढ़ रहे हैं, लेकिन एक बार रीड कर लीजिए for the sake of understanding, है ना। <clears throat> आगे हम बढ़ते हैं। केंद्रीय परिषद अथवा इसके कार्य समूहों की बैठकों में भाग लेने वाले संसद सदस्य उन दरों पर यात्रा और दैनिक भत्तों के हकदार होंगे जो ऐसे सदस्य को अनुमेय हैं। ठीक है, मतलब जितने भी लोग बैठक में भाग लेंगे उनको सुविधाएँ मिलेंगी। ठीक है, और जैसा कि आप अनुसूची एक में देख चुके हैं यहाँ पर, है ना, पाँच प्रकार के क्षेत्र हैं और उसके बाद फिर अनुसूची दो में जितने भी आपके संघ शासित प्रदेश है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये हमारा भाग एक ही है जो कि अच्छे से आप लोगों को क्लियर हुआ होगा कि क्या हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, क्या हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है। So this are all very very important for the exam point of view. ठीक है, और मैं यहाँ पर कोशिश कर रहा हूँ कि जितने भी आपके लेक्चर होने वाले हैं पूरा का पूरा ट्रू कॉपी आपके सामने पेश करूँ। भारत का राजपत्र आपको दिख रहा है, द गजेट ऑफ इंडिया। ठीक है, आप कभी भी पढ़ें, किसी भी, अ, टॉपिक को लें, वो आप ओरिजिनल डॉक्यूमेंट को ही पढ़ें, तब वो आपके फ़ायदे के लिए है। ठीक है, so this is it for our part one. मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो please like share and comment जरूर करें और प्लीज़ यार सब्सक्राइब जरूर करें। ठीक है, थैंक यू.